ओम स्री गणेश आए नमा दोस्तों ओम गणपती समधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 19 जून सनिवार आज के कन्या रासी के देन रिकरासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा और साथ ही इनका बीजनेस और वेवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्कून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक गुभाई भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू काने से पहले मेरे आप लोग उस रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटिफिशन की बेल को भी तबाएं जिससे आपका समय समय पर नहीं नहीं महत्कून वीडियो पहुँच सके तो चले दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी रासी वालों के लिए आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपका दिन उपलब्दियो भरा रहेगा कारिय चेत्रो और व्यापार में वातावरण आपके अनुकूल रहेगा जिया दोस्तो साथियों का सहीयोग प्राप्त होगा अधिकारियों का सानेंद्य प्राप्त होगा साथी नई योजनाव पर कारिय अरंब कर सकते हैं व्यापार में लाब के अउसर सामने आएंगे परिवारों में खुशियों का वातावरण रहेगा जाजियां दोस्तों दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी और संतान पक्ष से सुब समाचार की प्राप्ति हो सकती है धन को संचे करने में आप सफल हो सकते हैं साथी साथ बेट रोग से आप परेशान हो सकते हैं और मन में भविश्यों को लेकर आसंका बनी रह सकती है यह बच्चों के भविश्यों को लेकर भी हो सकती है अपनी मन से इन चिंताओं को दूर रखें समय आने पर सब कुछ सुए ठीक हो जाएगा साथ याद किसी भी कार्ये को करनी में चल्दबाजी ना करें वरना बना बनाया काम आपका बिगड़ सकता है पती पतनी में नौक जो होने से हतासा और किरोध की भावनाई पैदा होंगी आपके हाथ में आए हुए अवसर हाथ से सरकते हुए प्रतीत होंगे पारिवारिक मदबेद की संभावना बन रही है दोस्तों आपका विवसायर कैरियर कैसे रहेगा विवसायर कैरियर में नए नए अवसर आपके हाथ जाएंगे साथ ही विवसाई में लाब का योग रहेंगे और धन प्राप्ति का मार्ग प्रसस्त होगा और आप अपने आपको संभाल लेंगे जियां दोस्तो अनेकों छित्रों से धन का अगमन होगा जिससे पुराने अटके वे कारियों में प्रगती आएगी साथ ही आप भाई बैनों से समबंद मझबूत हो जाएंगे और सात ही सात घर परिवार से कोई अच्छे खबर आपको प्राप्त हो सकती है जीवन साती के सहीयोग से आज घर परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा करने में स्रक्षम रहेंगे दामपते जीवन में प्यार और वात्सले बढ़ेगा साथ ही दामपते जीवन में मधुस्ता आईगी और घर परिवार में खुशियों का महल रहेगा जीए दोस्तो, अब बात कर लेते हैं आपकी Love Life के बारे में दोस्तो, आज आप अपने प्यार और पार्टनर के साथ वक्त विताएंगे और उन के साथ रोमांटिक यात्रा पर भी जाएंगे और आपस में तोफों का आदान प्रदान करेंगे और आज आपको प्यार के खुबसूरत पलो का एसास होगा साती जीवन साती का प्यार और सपोर्ट भी मिलेगा लव लाइफ के मामलों में आज का दिन काफी बहतर रहने वाला है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में स्वास्य संबंदित कोई पुरानी स्वास्य संबंदी समश्या आपको प्रेशान कर सकती है जैसे जोडों में दर्द, ऐलरजी, अपने आपको स्वास्त रखने के नियमत योग करें व्यायाम करें, प्रणायम करें और अधिक स्वास्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें काले घोडे की नाल का छला अपनी उंगली में धारन करें साथ ही स्रद्धा अनुसार काला कपड़ा, काली उडद, सरसो का तेल, काले तिल किसी सनी मंदिर में या किसी गरीब को दान अवश्य करें दोस्तो इससे आपको भगवान सनी देव जी महराज की विसेश किरपा प्राप्त होगी, दोस्तो आपको भगवान सनी देव का सिर्दा प्राप्त हो, कमेंड में जै सनी देव असे लिखें, तन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुग और मंगल में हो